इस वीडियो में हम इवेंट Listeners देखेंगे। इवेंट लिसनर JavaScript में डायरेक्टली लिखे जा सकते हैं। तो पिछली बार हमने देखा था कि हमने कुछ इवेंट लिसनर बनाए थे पर वो HTML में थे। इस वीडियो में हम JavaScript में इवेंट लिसनर बनाएंगे। तो मैं सबसे पहले ये सोशल, जो हमारे सोशल आइकन्स का एरिया है, इसके ऊपर कुछ इवेंट Listeners बनाना चाहता हूँ। तो हम इंडेक्स JS में ये सब लिखेंगे। इंडेक्स JS एक फाइल है जो हमने पहले से कनेक्ट कर रखी है HTML से। तो मैं document dot get element by class name use करता हूँ, जिसमें मैं सोशल आइकन्स को सेलेक्ट करने की कोशिश करूंगा। तो सोशल आइकन्स आप देख रहे हो कि हमारे पास कई सारे सोशल आइकन्स थे हमारी साइट में, और उसको किसी पर्टिकुलर कांस्टेंट में मैं सेव करता हूँ। तो यहाँ आप देख रहे हो ये काफ़ी सारे आइकन्स हैं, इनमें से एक को मैं सेव करूँगा जो फर्स्ट है। तो एक बार एक पे ट्राई करते हैं, फिर सब पे अप्लाई करेंगे। तो social div dot add listener, तो add event listener एक फंक्शन है जिससे आप कोई भी इवेंट लिसनर बना सकते हो। जैसे माउस ओवर आपने एक इवेंट लिसनर लिखा और उसके अंदर एक कॉल बैक फंक्शन आप दोगे जिसमें आप वो एक्शन लिखना चाहते हो जो इस इवेंट पे हो। इसको इस तरह से आप समझ सकते हो कि माउस ओवर है, उसी के आगे ऑन लगा के आप HTML में लिख देते हो। तो जो HTML में लिख रहे हो उससे आप ऑन हटाओगे तो वही एक इवेंट का नाम होगा। तो अब मैं प्रिंट कर रहा हूँ इसको, केवल हम देख रहे हैं कि हॉवर करने पे ये सारे प्रिंट हो रहे हैं, पर ध्यान से देखोगे तो आप ये ऐसे ही हॉवर कहीं भी करो तो भी हो रहा है, मतलब केवल आइकन के ऊपर नहीं। तो इसका एक रीज़न है कि मैंने क्लास नेम में आप देखोगे तो सोशल लिया हुआ है। सोशल एक्चुअली उस आइकन की क्लास नहीं है, सोशल तो उस पूरा डिवीजन है जिसके अंदर ये सारे आइकन्स हैं। तो हमने पूरा डिवीजन के ऊपर माउस ओवर लगा दिया है। ये हम नहीं चाहते, हम चाहते हैं कि एक पर्टिकुलर आइकन या उसके डिव पे आप हॉवर कर सको। तो मैं इस पर डिव और जोड़ देता हूँ, तो इससे ये थोड़ा प्रॉपर हो जाना चाहिए। तो इसके लिए मैं क्वेरी सेलेक्टर लगाऊंगा, क्योंकि क्वेरी सेलेक्टर ज़्यादा स्पेसिफिक सेलेक्ट कर सकता है और इसमें डॉट लगाना ज़रूरी है, CSS की तरह चलता है। तो आप ट्राई करके देखते हैं। तो अब ये एरर आया है कि add event listener इस पर नहीं चल सकता। इसका रीज़न शायद ये है कि क्योंकि अभी सोशल डिव हमने एक सेलेक्ट किया है तो वो किसी तरह से प्रॉपर काम नहीं कर रहा है। तो इसको एक बार चेक करना पड़ेगा हमको कि जीरोथ एलिमेंट पे हम क्यों नहीं लगा पा रहे हैं। तो इसका रीज़न है कि सोशल डिव क्वेरी सेलेक्टर में आपको पता है कि ऑलरेडी एक ही एलिमेंट सेलेक्ट होता है, तो वो एक एलिमेंट्स का कोई एरे नहीं है, तो इसलिए उस डायरेक्ट उस पर ही लगाना था। तो अब ये प्रॉपरली सेलेक्टेड है, इसके ऊपर जा रहे हो तो सोशल आ रहा है, तो और किसी आइकन पे सोशल प्रिंट नहीं हो रहा है, इसी पे प्रिंट हो रहा है। तो हमने हमने प्रॉपरली सेलेक्ट कर लिया है इस चीज़ को। नेक्स्ट हम इस इवेंट ऑब्जेक्ट को देखेंगे, जो इवेंट ऑब्जेक्ट कॉल बैक के अंदर अपने आप प्लेस किया दिया जाता है। तो आप रिफ्रेश करके देखोगे तो ये माउस इवेंट एक ऑब्जेक्ट है, इसके अंदर बहुत सारी इंफॉर्मेशन है कि उस वक्त एक्स वाई कोऑर्डिनेट क्या थे, माउस की क्या प्रॉपर्टीज थी। आप देख सकते हो माउस ओवर टाइप का इवेंट है, और भी बहुत सारी चीज़ें, टाइम स्टैम्प वगैरह है, या किस डिवीजन पे टारगेट था, वो सब चीज़ें। तो ये बाद में कभी आप काम ले सकते हो अगर आपको स्पेशली एक्स वाई कोऑर्डिनेट या माउस की एकदम लोकेशन जज करनी हो। अभी कुछ इसका खास यूज़ हम करने वाले नहीं है right now, but event object में पूरे उस इवेंट की इंफॉर्मेशन होती है। तो एक बार मैं डायरेक्टली कंसोल में कुछ चीज़ ट्राई करके देखता हूँ, जैसे कि सोशल डिव अगर आप सेलेक्ट करते हो तो आप देख रहे हो कि पहला डिव सेलेक्ट हो जाता है। उसके बाद इसको ही एक्चुअली हमको कांस्टेंट में सेव करके देखना है। तो कुछ चीज़ें मैं ट्राई करके देख रहा हूँ डायरेक्टली।
उसके बाद ही हम उसको सेव करेंगे फाइल में। तो सोशल के ऊपर अगर मैं टारगेट यूज़ करता हूँ तो मैं देखने की कोशिश कर रहा हूँ कि उसके ऊपर क्या स्टाइल प्रॉपरली काम करेगी। तो जैसे स्टाइल एक चीज़ थी हमने पहले देखी, वो काम कर सकती है, तो उसके अंदर ट्रांसफॉर्म, बट ट्रांसफॉर्म से तो ये रोटेट वगैरह होगा, तो मे बी आप ट्रांसफॉर्म ना करके देखें और कुछ प्रॉपर्टी हम चेंज करके देखते हैं एक बार, जैसे कि बैकग्राउंड चेंज करके देखते हैं। तो बैकग्राउंड कलर मैंने रेड किया, तो आप देख रहे हो रेड हो रहा है। तो यानी आप इस तरह से सेलेक्ट कर रहे हो उसकी स्टाइल तो प्रॉपरली चेंज हो रही है और इसके होवर पे माउस इवेंट भी आ रहा है। तो अब मैं यहाँ पे डायरेक्टली लिख सकता हूँ कि सोशल डिव, जो कि ये पर्टिकुलर डिव है, उसका हम बैकग्राउंड या कोई भी प्रॉपर्टी कैसे चेंज कर सकते हैं। तो कंसोल में इवेंट डॉट टारगेट, एक और चीज़ आप नोटिस कर रहे होगे कि इसके हॉवर करने पे दो चीज़ें आती हैं, कभी वो आइकन होता है, कभी वो डिवीजन होता है। तो आपको एग्जैक्टली देखना होगा कि कौन सा टारगेट है। टारगेट मतलब जो एग्जैक्ट चीज़ के ऊपर आप गए हो वही हमको एलिमेंट चाहिए, तो टारगेट में वो एलिमेंट होगा। तो ये दोनों एलिमेंट हो सकते हैं। तो अब गेट एट्रीब्यूट क्लास से क्या होगा कि उस पर्टिकुलर चीज़ की क्लास आ जाएगी हमारे पास। जैसे मैंने इस पर किया तो बीजी ब्लू आ रहा है, बट एक में फैब फेसबुक भी आ रहा है। तो कभी हम हॉवर करते हैं तो हमारा आउटर डिव आ जाता है, कभी हम हॉवर करते हैं तो हमारा आइकन जो है आई वो आ जाता है। तो अब इस पे मेरे को क्या करना है कि हॉवर करने पे जो टारगेट एलिमेंट है, चाहे वो आइकन हो या वो बाहर का डिवीजन हो, उसकी क्लास को मैं चेंज करना चाहता हूँ, कुछ इम्पैक्ट देना चाहता हूँ। तो ओल्ड क्लास को पहले मैं स्टोर कर लेता हूँ। तो जैसे सेट एट्रीब्यूट है वैसे गेट एट्रीब्यूट पुरानी क्लासेस इसमें आ जाएंगी। अब मैं चाहता हूँ कि जो ओल्ड क्लासेस हैं उसमें प्लस न्यू क्लासेस कर दूँ। तो मैं सेट एट्रीब्यूट क्लास में क्या करूँगा, old classes plus background blue. जैसे पहले हमारे पास बैकग्राउंड ब्लू था या वाइट था, या फिर एक नया तरह का बैकग्राउंड भी बना के हम देख सकते हैं ताकि कंफ्यूजन ना हो, क्योंकि पुरानी स्टाइल थी वो सब। तो, तो मैं एक बीजी डार्क यहाँ पे क्रिएट करता हूँ, जो कि एक डार्क बैकग्राउंड होगा। तो बैकग्राउंड कलर हमने इसमें डार्क ले लिया। तो इस अब हॉवर करने पे हम चाहेंगे कि ये क्लास भी ऐड हो जाए, तो ओल्ड क्लास जो भी थी उस पर और ये भी ऐड हो जाएगा। तो ओल्ड क्लास नहीं लिखोगे तो पूरा ही चेंज हो जाएगा, क्योंकि ये ओवरराइट सेट एट्रीब्यूट एक तरह से ओवरराइट कर देता है। तो आप देखोगे इस पे गए, ये अंदर ब्लैक हो गया, बाहर वाले से भी बाहर आए तो कि माउस ओवर है वो वापस आने पे इफेक्ट करता है। तो माउस ओवर था तब तक तो हॉवर इफेक्ट भी आ रहा था वाइट बैकग्राउंड, क्योंकि हमने किसी प्रॉपर्टी में लिखा हुआ है। बाकी सब में नहीं होगा क्योंकि हमने केवल एक पर्टिकुलर चीज़ पे किया हुआ है जो कि है फर्स्ट आइकन। अगर आपको सभी आइकन्स पे ये इफेक्ट लाना है तो आप क्या कर सकते हो, क्वेरी सेलेक्टर में तो आपको पता है ऑल लगा सकते हो तो सारे सेलेक्ट हो जाएंगे, लेकिन क्या ऐड इवेंट लिसनर वैसे काम करेगा? मतलब एक साथ काम नहीं करेगा कलेक्शन पे, आपको एक एक पे लगाना पड़ेगा। तो यानी ये लूप की जरूरत। आप बहुत तरह की लूप यूज़ कर सकते हो, आप मैप फंक्शन यूज़ ले सकते हो अगर आप चाहो तो, बट मैप यहाँ पे इतना यूजफुल नहीं लग रहा मेरे को। तो मैं फॉर ईच एक लूप लूँगा जिसमें आप एक एक एलिमेंट, जो ये सोशल डिव है, मैंने वहाँ पे कलेक्शन को डिव्स कर दिया और एक को डिव कर दिया है। तो अब रिफ्रेश करके देखते हैं तो इस पे ये ब्लैक हो गया, सब पे ब्लैक होता जा रहा है। तो एक एक करके हर एलिमेंट पे आपने लूप से, तो इस फॉर ईच लूप को आप अच्छे से समझ सकते हो हमारे दूसरे वीडियोस में। तो इसमें एक एक पे मैंने सब पे ये प्रॉपर्टी लगा दी है।
तो ये तो हो गया add event listener. कोई भी इवेंट का लिसनर आप लगा सकते हो, जैसे क्लिक का, माउस ओवर का, माउस आउट का, की प्रेस का, कुछ भी चीज़ का। आपको HTML चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। ये तरह की स्ट्रेटजी बहुत इंपॉर्टेंट है वहाँ पे जहाँ पे आप HTML में चेंज नहीं कर सकते। ऐसी कौन सी सिचुएशन होगी? जैसे ऐसी सिचुएशन हो सकती है जब आप HTML file edit नहीं कर सकते क्योंकि वो एलिमेंट डायनेमिकली ऐड हो रहा है, मतलब वो रन टाइम पे ऐड हो रहा है, मतलब JavaScript से ही मे बी एलिमेंट ऐड हो रहा है, तो उस पर आप फिर इवेंट लिसनर कैसे लगाओगे, क्योंकि आप कोड पे तो टाइप कर नहीं सकते, HTML तो शुरू में तो था नहीं, उसके बाद में वो ऐड हुआ। तो ऐसे केसेस में add event listener काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब मैं रिमूव इवेंट लिसनर करता हूँ, मतलब जैसे हम ऐड कर सकते हैं वैसे ही हम रिमूव भी कर सकते हैं किसी लिसनर को जो ऑलरेडी लगा हुआ हो। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार आप चाहते हो कि वो चीज़ हट जाए। तो मैंने अभी फंक्शन यहाँ अलग कर दिया, थोड़ा सा मैं प्रॉपर कर रहा हूँ इस चीज़ को। तो जैसे कलर डार्क एक फंक्शन बनाया है, ये कॉल होगा, तो मैंने बेसिकली कॉल बैक फंक्शन को एक अलग नाम देके बाहर रख दिया है। तो colour dark add event listener mouse over है और कलर डार्क फंक्शन उससे कॉल होगा, तो सेम इम्पैक्ट होना चाहिए। तो हम देख रहे हैं सेम इम्पैक्ट हो रहा है, तो थोड़ा सा प्रॉपर कोड हमको लग रहा है। फंक्शन ऊपर लिखा हुआ है लेकिन कॉल नीचे हो रहा है, ये सब काफ़ी कॉमन है JavaScript में। नेक्स्ट हम रिमूव लगा के देखते हैं। रिमूव इवेंट लिसनर हमने यूज़ किया है और इसमें हम माउस ओवर के इफेक्ट हटा देंगे। तो अब आप देख रहे हो सारे इवेंट हट गए हैं, लेकिन इसमें थोड़ा सा अजीब लग रहा है क्योंकि फिर हमने ऊपर लगाए तो वो तो दिख ही नहीं रहे। तो इसके लिए हमको ऐसा कुछ करना पड़ेगा जैसे सब्सक्राइब बटन है, इस पर क्लिक करने के बाद मेरे इवेंट लिसनर्स हट जाए, ऐसा मैं कुछ करता हूँ। तो शुरू में वो लगे हुए होंगे लिसनर्स और उसके बाद में किसी इवेंट के बाद वो हट जाएंगे, तो उससे हमको थोड़ा क्लियर आइडिया होगा प्रोग्रामिंग का। तो मैं थोड़ा ट्राई कर लेता हूँ यहाँ कंसोल में। तो get element by class name subscribe, क्योंकि सब्सक्राइब क्लास थी इस बटन पे, तो इसमें प्रॉपरली हमारे पास ये बटन आ रहा है, आप सेलेक्ट करके देख सकते हो। और जीरोथ एलिमेंट पे इस पे हॉवर करोगे तो साइड में दिख भी जाएगा कि सही सेलेक्ट हो रहा है। तो मैंने ये लाइन कॉपी कर दी यहाँ पे। ये एक एलिमेंट हो गया, इसको हम सब्सक्राइब एलिमेंट या सब्सक्राइब बटन लिख देते हैं। और सब्सक्राइब बटन के क्लिक पे, तो इस पे भी एक इवेंट लिसनर लगा देते हैं। तो यहाँ पे क्लिक लिसनर मैंने लगा दिया और इसके अंदर एक फंक्शन लिखा कॉल बैक फंक्शन, और इस फंक्शन में मैं अपनी इंप्लीमेंटेशन लिखूंगा जो कि नीचे वाला पार्ट है। तो अब जब उस पर क्लिक करेंगे तभी लिसनर्स हटेंगे, तब तक वरना वो नहीं हटेंगे। तो रिफ्रेश करते हैं, अब ये सब ब्लैक हो रहे हैं आराम से, कुछ भी नहीं है। वापस आप चेक करो, अब इसके ये ब्लैक नहीं हो रहे क्योंकि मैंने सब्सक्राइब पे क्लिक करने के बाद ये किया था। तो इस तरह से आप चेक कर सकते हो ये सारे इवेंट्स को।
तो इस चैनल पे हम देखते हैं इंटरेस्टिंग कोड कॉन्सेप्ट्स और उनके एग्जाम्पल कोड्स। अगर आप और ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए।